बैगन की कलौंजी बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लिए 200 ग्राम बैगन, जिसे अच्छे से चीरा लगा लिया है धो के, तो एकदम से कट कर लिया कि ताकि इसमें कीड़े वगैरह ना रहें। और यहाँ पे मैंने आलू लिए छोटे छोटे से, इन्हें भी चीरा लगा लिया है। फ्रेंड्स सब्जियाँ हमारी रेडी हो गई है तो फटाफट मसाले भी रेडी कर लेते हैं। मसाले यहाँ पे मेरे देहाती यानी गांव के मसाले हैं। तो मैंने यहाँ पे पचफोरन लिया जिसे अच्छे से भून लिया है, एक चम्मच पचफोरन है, लहसुन है, मिर्ची है जो स्वाद अनुसार है। और यहाँ पे मैंने मिर्ची का अचार लिया जो मेरा घर का है, और प्याज ले लिए हैं तो जिसका मैंने अच्छे से पेस्ट बना लिया है पहले से। तो इसे अब हम भरेंगे बैगन और आलू के अंदर। और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है, स्वाद अनुसार नमक रह गया था तो यहाँ पे स्वाद अनुसार मैंने नमक डाल दिया है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। अब हमारी फिलिंग रेडी हो गई है तो चलिए बैगन आलू में भर लेते हैं इसे अच्छे से। तो यहाँ से एक एक बैगन ले लेना है और चीरा मैंने जो लगा दिया है आप अच्छे से देख सकते हैं। आलूओं में भी चीरा लगा दिया है। तब इसके अंदर हम मसाला अच्छे से फिल कर लेते हैं। तो ये बारिश के बैगन है तो इसमें चीरा लगाकर अच्छे से देखना ज़रूरी है कि इसमें कीड़े वगैरह तो नहीं हैं। तो यहाँ पे एक एक इस तरह से मैं भर के रख दे रही हूँ। बहुत ही आसानी से ये भरा जाता है। कलौंजी फ्रेंड्स बना लेने पे दाल चावल का स्वाद ये दुगना कर देता है। तो इसी तरह से मैं सभी यहाँ पे भर ले रही हूँ। तो इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, बैगन हमारे जैसे ही फिल हो जाएंगे, जो मसाले बचेंगे उसमें आलू को क्या करना है, डायरेक्टली डाल देना, इसमें अच्छे से पोर कर देना है, पूरा ऊपर नीचे तक आलू को भर देना है। तो यहाँ पे हमारे आलू अच्छे से कोट हो रहे हैं, मसाले इसमें लग रहे हैं। तो लीजिए दोस्तों, हमारे आलू बैंगन यहाँ पे तैयार हो गए फ्राई होने के लिए। यहाँ पे दोस्तों मैंने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल तकरीबन दो बड़े चम्मच। तो यहाँ से तेल को अच्छे से कढ़ाई में फैला लेना है, यानी चारों तरफ कढ़ाई में तेल अच्छे से लग जाए। इसके बाद हम इसके अंदर एक एक करके बैगन बिछा देंगे। तो यहाँ पे मैं एक पहला बैगन इसके अंदर डाल ली, इसी तरह से सभी बैगन को डाल देती हूँ। तो इसे अच्छे से मैंने यहाँ पे बिछा लिया है। इसके बाद ही हम इसके ऊपर आलू भी एक एक करके बिछा देंगे। तो लीजिए दोस्तों, यहाँ पे मैं एक एक करके आलू भी इसके ऊपर बिछा दे रही हूँ फ्रेंड्स।
तो आलू को बिछाने के बाद फ्रेंड्स जो हमारे मसाले बचेंगे उस मसाले को भी हम इसके ऊपर डाल के अच्छे से इसे ढक देंगे। तो ये बाकी का मसाला है, मैं इसे ऊपर से गिरा दे रही हूँ। अब इसी बर्तन से इसे मैं कवर कर दूँगी फ्रेंड्स। इसे धीमी आंच में फ्रेंड्स पकने देंगे। और देखिए मैं पाँच मिनट बाद इसे खोल के देख रही हूँ, अच्छे से ये पक रहा है, कलर इसका चेंज हो गया है, बिल्कुल ही ब्राउन हो गया है। तो इसे पलट लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इसे ज़्यादा नहीं चलाना है, ये मैं इसे दूसरी बार चला रही हूँ। फ्रेंड्स इसे ज़्यादा चलाना नहीं है, नहीं तो ये टूटने लगता है बैगन, तो ये बैगन का भरता बन जाएगा नहीं तो। और इसे कुछ ही देर में ये पकने वाला है, मैंने इसे एक बार पलट अलट दिया है अच्छे से, तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं इस चाकू से देखूंगी आलू पके हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आलू अच्छे से पक चुके हैं। तो हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है कलौंजी की।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी देहाती यूपी स्टाइल कलौंजी रेडी हो गई है बिल्कुल खाने के लिए। आप इसे चावल, रोटी, दाल चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।